नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी फार्म में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे थनैला पार्ट टू के बारे में। थनैला नीम के पत्ते तोड़कर सरसों के तेल में पचास पाँच सौ ग्राम नीम के पत्ते को मिक्स करके उबाल ले, उसके बाद छान ले, किसी बोतल में भर लेना चाहिए या जब गर्म तेल में जब इसको डाल के इसका जो ऑयल है सरसों का उसको छान के रख लें। दो से तीन दिन में तेल हर दिन लगाएं तो थनैला का चांसेस बहुत कम होता है। दोस्तों, अगर थनैला गाय को हो भी जाए तो थनैला नींबू आपको सुबह शाम एक एक पीस आधा आधा काट कर गाय को खिला दें और 100 ml तीन से चार घंटे के अंतराल पर उसका जूस या लेमन का रस पिला दे गाय को। दो से तीन दिन तक 50% थनैला खत्म हो जाएगा। दोस्तों, अगर इससे भी ठीक नहीं होता है तो बिसफ्रेक नेचुरल लेमेनडाइज कंपनी बनाती है, किसी भी प्रकार की दर्द सूजन में काम करती है। थनैला में अगर थन बहुत ही टाइट हो गया है, सूजन हो गया है तो बिसफ्रेक नेचुरल लेमन लेमेनडाइज कम्पनी का है, उस spray का इस्तेमाल करें और सूजन को कम कर दें। ऐसे होमियोपैथ दवा भी बहुत ही कारगर है। इसमें सल्फर SALPHAR 200 plus SIELSIA 200 plus CARBOVEG 30 ml तीनों दवा को होमियोपैथ में चार चार बूंद डब्बे के अंदर निकाल लेना है और चार चार बूंद में से तीनों में से निकाल कर इसमें थोड़ा बहुत पानी मिलाना है और पानी मिलाने के बाद आप किसी सिरिंज इंजेक्शन से गाय के मुंह में डाल दें। इसके पाँच मिनट के बाद BRYONIA B R A Y O N I A एक हज़ार दे दें, वन थाउजेंड आठ बूंद दे दे। हर एक वन बटे टू आधे घंटे पर BRYONIA और बाकी के तीन दवा हर एक घंटे पर दे दें। दोस्तों, 90 परसेंट चांस है कि थनैला रोग ठीक हो जाएगा और अगर इससे भी ठीक नहीं होता है तो आपको अंग्रेजी दवाई करनी होगी। Zidas कम्पनी का जो ESENIUM का इंजेक्शन महीने में दो से चार बार देना होगा। दोस्तों, जानवर को सूजन कम करने के लिए मेगालैंडिन, मेगा, मेगलाडायन, मेग, मैनोडायन सुबह 20 एम एल, शाम को 20 एम एल देना है या चढ़ाना है। छेनी के अंदर चढ़ाया जाता है। ये इंग्लिश दवाई है। और दोस्तों, अगर आपको मिल जाए टाजोबेक्टा इंट्राकुलर, इंट्रामस्कुलर है, 20 एम एल देना है। एमैक्सिलिन, एमैक्सिलिन, एम्पीसिलिन है। दोस्तों, ये इंजेक्शन जो है गायों को लगाने से ये इंग्लिश दवाई है, ये बिल्कुल जो है गायों को ठीक कर देता है थनैला से। काली मिर्च एंटीबैक्टीरियल होता है, अगर प्राकृतिक चीज़ों में आ जाए तो खेपरा की छाल, काला जेरी, सोया के बीज, नौसादर, समुद्री झाग, जिया घास, ये सात जड़ी बूटियाँ हमें ये जड़ी बूटी सौ सौ एम एल ग्राम के मात्रा में लेना चाहिए। समुद्री झाग और नौसादर ये हमें डबल या इससे ज़्यादा लेना चाहिए। इसको कूट कर किसी डब्बे में रखना चाहिए। थनैला का बीमारी जब शुरू होती है तभी पशु को खिला देने से बीमारी दो दिन में ठीक हो जाएगा। दोस्तों, सौ सौ एम एल बराबर मात्रा में मिलाकर गुड़, गुड़ या गुड़ में या मीठा में मिला लें और सुबह और शाम, सुबह और शाम पशु को खिला दें। दो से तीन दिन में थनैला ठीक हो जाएगा। रोग ज़्यादा बड़ा है तो सात से आठ दिन लग सकता है। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi Organic dairy. नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic डेयरी।